हेलो दोस्तों दोस्तों तो देखिए आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कक्षा ग्यारहवीं का ardhvaarshik Pariksha paper bhugol. तो देखिए दोस्तों, वीडियो को देखिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपकी कक्षा 11वीं का जो भूगोल का ardhvaarshik Pariksha का paper है, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। हाँ दोस्तों, पूरा का पूरा पेपर हल सहित बताने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है ardhvaarshik Pariksha 2021-22, विषय भूगोल, कक्षा 11वीं। यहाँ पर आपको पूर्णांक 70 अंक का देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर जो आपका समय होगा ये 3 घंटे का देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। तो यहाँ पर आपको सभी प्रश्न जितने भी आपके पेपर में प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य हैं। तो चलिएगा दोस्तों, बिना कुछ देरी किए हुए आप लोगों के लिए बताते हैं आपकी कक्षा 11वीं का भूगोल का पेपर हल सहित। तो देखिएगा दोस्तों, इसमें सबसे पहले दिया गया है प्रश्न क्रमांक 1, जिसमें दिया गया है सही विकल्प चुनकर लिखिए। और इसमें आपका पहला विकल्प दिया गया है निम्न में से किस विज्ञान का संबंध भूगोल से नहीं है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आ नंबर का, जिसमें लिखा है मनोविज्ञान। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों, दूसरे का सही आंसर आ जाएगा सा नंबर का, जिसमें लिखा है फोटोपैक्सी। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है नदी के द्वारा होता है। तो देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, आ नंबर का, बा नंबर का, सा नंबर का और दा नंबर का। तो देखिएगा दोस्तों, इसका सही आंसर आ जाएगा, रुकिए दोस्तों, रुकिए रुकिए रुकिए, देखिएगा दोस्तों वीडियो शुरू करें, आगे बढ़े, इस पेपर को पूरा बताएं उससे पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, हम आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से हमारा पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अभी तक इस YouTube channel mister science lover को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, और साथ ही दबा लेना है बेल आइकन घंटी को, और वीडियो को कह देना है लाइक, वरना आप लोग बाद में वीडियो की भावना में खो जाते हो और वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो। तो चलिएगा यहाँ पर देखिए प्रश्न क्रमांक जो विकल्प नंबर 3 है, नदी के द्वारा होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों दा नंबर का, यानी कि उपर्युक्त सभी। तो देखिए इसमें जी आपके 3 ऑप्शन दिए गए, अपरदन, परिवहन और निक्षेपण, निक्षेपण। तो ये आपके तीनों सही हो जाएंगे। और इसके बाद देखिए आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है डेल्टाई वनों में निम्न में से कौन सा वृक्ष पाया जाता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों आ नंबर का, जिसमें लिखा है मैं ग्रो। और उसके बाद आता है दोस्तों पाँचवें नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है किस महीने में भारत अत्यधिक गर्म हो जाता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों, पाँचवें का सही आंसर आ जाएगा बारह नंबर का, जिसमें लिखा है मई जून। और इसके बाद आता है छठे नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों या द नंबर का, जिसमें लिखा है झेलम, यानी कि श्रीनगर है जो ये झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। देखिए दोस्तों ये हुए आपके सही विकल्प, और सही विकल्प पूरे होने के बाद आती हैं आते हैं दोस्तों एक शब्द सत्य असत्य बताइए। तो देखिए दोस्तों इसमें आपका ये दूसरा प्रश्न दिया गया है सत्य असत्य बताइए, और इसमें आपका पहला सत्य असत्य दिया गया है ओजोन परत पराबैंगनी किरणों में पृथ्वी पृथ्वी के जीवों की रक्षा करती है। तो ये आपका हो जाएगा सत्य। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है वन विनाश के कारण पर्यावरण पर्यावरण असंतुलन हुआ है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दूसरे सत्य। दोस्तों ये हो जाएगा आपका सत्य। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है भूमध्य सागरीय भूमध्य सागरीय प्रदेशों में वर्षा शीत ऋतु में नहीं होती है। तो ये आपका हो जाएगा असत्य। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का सत्य असत्य, जिसमें लिखा है ह्यूमस पेड़ पौधों के विकास में अत्यंत लाभकारी है। तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों सत्य। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जिसमें लिखा है जैवमंडल में पौधों का विकास, जैवमंडल में पौधों का विशेष महत्व नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों असत्य, क्योंकि दोस्तों जैवमंडल में पौधों का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। देखिए दोस्तों ये हुए आपके सत्य असत्य, और सत्य असत्य पूरे होने के बाद आते हैं दोस्तों रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ये है आपका प्रश्न क्रमांक तीन। और देखिए इसमें आपका पहला रिक्त स्थान आता है सेल स्तरों के अत्यधिक मुड़ जाने को खाली स्थान कहा जाता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बलन। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है लघु ज्वार खाली स्थान दिन को आता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा शुक्ल व कृष्ण पक्ष की सप्तमी व अष्टमी के दिन को आता है। और इसके बाद आता है रिक्त स्थान नंबर तीन, जिसमें लिखा है हुआ है खाली स्थान जीव जो केवल पौधों को खाते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों शाकाहारी। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है काली मिट्टी खाली स्थान से निर्मित होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ज्वालामुखी के लावे से। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जहाँ जहाँ पर लिखा है भारत में अधिकांश भूस्खलन की घटनाएँ खालिस्तान क्षेत्र में होती हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा हिमालय पर्वत। तो देखिए दोस्तों ये हो गए आपके रिक्त स्थान, और रिक्त स्थान पूरे होने के बाद आते हैं दोस्तों निम्न प्रश्नों के एक वाक्य एक वाक्य में उत्तर लिखिए। ये है आपका प्रश्न क्रमांक चार।
तो देखिए दोस्तों, इसमें आपका पहला प्रश्न दिया गया है, विश्व के किस सागर में, विश्व के किस सागर में लवा, लवणता सबसे अधिक पाई जाती है? यानी कि विश्व का कौन सा समुद्र सबसे ज़्यादा खारा होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों मृत सागर। क्या आ जाएगा दोस्तों? मृत सागर। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है वायु प्रदूषण रोकने का मुख्य उपाय कौन सा है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा वृक्षारोपण। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है बाईस भर तापमान 110 डिग्री सेल्सियस से कम किस प्रदेश में रहता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा हिंद महासागर। और इसके बाद आता, सॉरी दोस्तों, इसका सही आंसर आ जाएगा ध्रुवीय प्रदेश। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है भारत के दक्षिण में स्थित महासागर का नाम लिखिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों हिंद महासागर। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जिसमें लिखा है भारत का सबसे ठंडा स्थान है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा कारगिल। तो देखिए दोस्तों, हमने आप लोगों के लिए सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न बता दिए हैं। अब रहे दोस्तों आपके प्रश्न क्रमांक छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, यानी कि कुल अठारह प्रश्न। प्रश्न क्रमांक पाँच से प्रश्न क्रमांक अट्ठारह तक, जिसमें आपके लघुत्तरीय होंगे और दीर्घोत्तरीय होंगे, अति लघुत्तरीय भी रहेंगे। तो देखिए दोस्तों, यदि हम पूरा पेपर इसी वीडियो में बताएंगे तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए आप लोग भूगोल का ये पार्ट एक है और बहुत ही जल्द पार्ट टू अपलोड करेंगे, जिसमें आप लोगों के लिए प्रश्न क्रमांक पाँच से प्रश्न क्रमांक अट्ठारह तक पूरा पेपर यानी कि संपूर्ण पेपर हल आपको दिखाई देगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब। और दोस्तों यदि आप लोगों के लिए यह मॉडल पेपर, दोस्तों आप लोगों के लिए एक बात क्लियर कर दें कि ये जो पेपर हमने आप लोगों के लिए बताया है यह एक मॉडल पेपर है। दोस्तों इस पेपर को आप लोग ओरिजिनल पेपर समझने की भूल ना करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।